विश्व के सारे लोग करे जो साथ में मिलकर प्रार्थना सब का मंगल होगा तब विश्व के चेतना तो आप ध्यान का शुद्ध दान करो यह जो यह समय आप दे रहे हो न प्रार्थना का इसमें देखो कि आप का मन आपकी बुद्धी आपका हिरदय आपके भाव आपके विचार आपकी वानी उसकी क्वालिटी पर टिके हो जो आप दे रहे हो तो क्यों न उसको बेस्ट दिया जाए उत्तम तरीके से दिया जाए तेखो कोई परासना कर रहा है आँख बंद करके बैठा तो है यूट्यूब आँग करके मर सोच रहा है कुछ और टापिक पर वो कहेगा मैंने नवनो की परासना की यूट्यूब चल रहा था मैं अपना सोच रहा था तो ये ध्यान का शुद्ध दान नहीं है क्योंकि हमें इसको मल्टिप्लाइ करवाना है ये बीज हजारों गुना मल्टिप्लाइ हो जाए तो आप जो कर रहे हो न अब ये समय दिया ही है न तो ये कुछ मिनट पूरे शुद्धता के साथ उसमें कोई मिलावट नहीं है ये है ध्यान का शुद्ध दान और दिल से करें और कॉलिटी के साथ करें तेखो दो मिनिट भी आप दे रहे हो न तो इसको मैं पूरे शुद्धता के साथ डोनेट करने वाला हूं तो ह हुमारी जमेदारी छोटी सी भी क्योंना मैसूस होती हो, मगर पूरी क्वालिटी के साथ आब वो दान करें। समय दान है ये, समय दान जो हर दिन दे रहे हैं। सभी को शुभेच्छा, हैपी थाउट्स, तेज ग्यान फाउंडेशन त्वारा आयोजित, ध्यान प्रार्थना पीज भूने के लिए आप सब का स्वागत करते हैं, रोज हम सब मिलकर प्रार्थना करते हैं, ताकि हम खुद भी स्वस्त रह पाएं और जो बीमार हैं, उन्हें भी हम अपनी प्रार्थना का बल पहुँचा पाएं। तो आईए, ग्रहन शील रहते हैं और इस प्रार्थना का लाब लेते हैं। आजाते हो, यह गर आपके महले में कैसे दिखाई देता है, और यही गर आपके शहर में कितना छोटा दिखाई देता है। और यही गर अगर आपके राज्य में दिखाया जाए, तो उसका आकार कितना होगा। और यही गर सभी राज्यों को मिलाने वाले देश में कितना दिखाई दे रहा है। और यही गर विश्व में गलोब पर कितना दिखाई दे रहा है। उसकी साइज उसका आकार और इतना छोटा आकार उसके अंदर आप और आपके अंदर अहिंकार तो उसकी साइज कितनी। उसका आकार कितना उसकी पहुँच कितनी और यह गलोब ब्रह्मांड में किस साइज का है। जब इस तरह कोई मनन करता है तब अहिंकार को जुकने का समर्पित होने का संदेश मिलता है। अहिंकार को आइना मिलता है। कैरे खोजियों अहिंकार को आइना दिखाओ। अहिंकार से मुक्ती के लिए स्वधर्शन जरूरी है। स्वध सेल्फ का दर्शन और शरीर में बने व्यक्ति का दर्शन। यह दर्शन अलग स्रेष्ठ मानने वाले व्यक्ति को समर्पित करता है तो यह प्रियोग तब तब जरूर करें जब मन स्वय को स्रेष्ठ बताकर दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश करें और प्रार्थना करें कि यह सदा आइने में अपना दर्शन करें और ईश्वर की अभिवक्ति में मदद करें यह परमात्मा आप इस एहिंकार को सदा अपने चर्णों में रखो स्वय को अलग मानकर जो दुख बिमारियां असंतुस्टी अविश्वास तकलीफें में तनाव भोगा है उसके लिए मैं शमा प्रार्थी हों किर्पया इन सारे विकारों को समाप्त करें मेरे अज्ञान को दूर करें पिर्थी पर जो भी मनिश्य अहिंकार को आइना नहीं दिखा पा रहे हैं उन सब को दरपन मिले स्वय दर्शन मिले यह हो सकता है आपकी किर्पा से यह हो रहा है आपका बहुत बहुत धन्यवाद बच्पन में हम जैसे पालने में थे वैसी अवस्था बड़े होकर बुद्धी के जगने के बाद भी अहिंकार रहित अवस्था फिर से प्राप्त कर पाएं और आश्चर्य बोध में जीना सीख पाएं ऐसी कृपा की मांग प्रारतना में करें हे परमात्मा ऐसी प्रग्या ऐसा विवेक जगाओ ताकि कभी भी अहिंकार की सेवा न हो सदा अहिंकार के पार हुंकार में रहे पाने का साहस दो बुद्धी दो हे परमात्मा चाहे चारों और लोग अहिंकार में जीते हुए दिखें तो भी अहिंकार में अहिंकार के वातावरण में भी निरलिप्त रहे पाऊं ऐसी कला दो पहली सीड़ी यही है कि अहिंकार में भी काम कर पाएं दुसरों के अहिंकार को देखकर अपने केंदर से न हट जाएं ताकि सदा प्रेम आनंद मौन में रहे पाएं हे परमात्मा अहिंकार को दरपन दिखाने के लिए आपकी भक्ती भर दो भक्ती में सब समर्पित हो इश्र के गुण आत्म साथ हो अहिंकार के मरने जगने के चक्र में 84 लाक जन्मों की साइकल चल पड़ी है एक ही दिन में अहिंकार शांत होता है जागरत होता है यह जनम मरन का फिरा समाप्त हो जाए शरीर का जनम मरन मोक्ष नहीं है शरीर के जनम मरन से मुक्ष नहीं है अहिंकार का जनम मरन खतम होना मोक्ष है शरीर तो पंच तत्वों से बनाया गया है शरीर के अंगर उठने वाले गिरने वाले अहिंकार का ग्यान सब को मिले अहिंकार की missing link सब को पता चले शरीर तो मात्रा address है हम कौन हैं यह तेज ग्यान सब को मिले तेज यानि जो दो के परे है सुख दुख शोर शांती के परे है मैं और तू के पार है यह ग्यान सब को मिले अहिंकार को समाप्त करने के लिए आत्म परिक्षन करें अहिंकार को यह दरपन दिखाएं कि आपका अस्तित्व इस ब्रहमांड में एक तिन के जितना भी नहीं है आत्म निरिक्षन करें अपनी वरितियों को समाप्त करें इंटेंशन इरादा लेकर डिसाइड करें मन से दो-दो मिनिट बढ़ा कर काम करवाएं ध्यान करवाएं नो बजे की प्रार्थना करवाएं सबका मंगल हो ऐसे भाव बढ़ाएं ताकि सबके होने में मेरा होना है मेरे होने में सबका होना है इस भाव में अहिंकार विलीन हो जाए विलीन हो जाए प्रार्थना के अंत में अपने तप का बल अरजित बल लोक कल्यान के लिए समर्पित करेंगे अपने अपनेidos जैसे रह समर्पित कैसे प्राथ एंत में विलीओ और विलीन हो जाए अपने प्राथ सबी दीरी दीरी आँखे खुले आईए सब क्रेहनशील होते हैं एक चेतना संधेश सुनने के लिए मूल गल्ती होगे तो फिर बाकी सब गल्तियां होती है मूल गल्ती पर रोक लगा दी तो सब गल्तियां छुट जाती है बच जाते है जो फिर से बच्चे बन गए वे बच गए यानि फिर से जो अनुभवव पर लोटे बच्पन में जैसे आप पालने में थे कैसे अनुभव में थे फिर से उस अनुभाव को प्राप्त करना है अब इस अहिंकार को कैसे समालना है अब यह अहिंकार है यह नहीं होना चाहिए वे आइसा सिर्फ कहते रहोगे तो नहीं होगा उसके लिए जैसे आप बिजली है बिजली में हाथ लगा तो शौक लगता है तो आप क्या कहते हो, दस्ताने पहनते हो, फिर हाथ लगाते हो, क्योंकि आपको वो काम करना उसके उपर, वायर निकाल के दूसरी जगह लगाना है, काम करना है ना, यानि संसार में रहोगे, तो चारो तरफ अहंकार की सेवा चल रही है, चारो तरफ लोग अहंकार में जी र होना चाहिए उससे काम नहीं चले गया, कई लोग खालीजे सुचते रहे, ऐसा हो जाना चाहिए, ऐसा हो जाना चाहिए, उससे नहीं, पहले आहिंकार में काम करना सीखो तो सही, आहिंकार के वातावरन में, तुम्हें शौक नहीं लगना चाहिए, दूसरों के आहिंकार से त तुमको शौक नहीं लगना चाहिए। हाथ लगाओ, मगर दस्ताने में। तुम्हारा अहिंकार तुमको तकलीब नदे दे। अब ये पिगलने लगा है। विलीन होने की तरफ जा रहा है। हर दिन देखोगे, समर्पन बढ़ते जा रहा है, भक्ती बढ़ते जा रहे हैं, तो ये हो जाएगा। और फिर इसी अहिंकार को ही विलीन करने के लिए इतनी मूर्थियां बनी। किसी के सामने तो समर्पित करे इंसान। चलो तुमको ये बगवान पसंद नहीं तो इस बगवान की पुजा करो। किसी के आगे तो समर्पन हो। ये सब आयोजन किस लिए था। ये मूर्थि पुजा रहस्य है। ये सब अहिंकार को गिराने के तरीके इतने वर्षों से चलते आ रहा है। इस्वर के गुण हमारे अंदर आएं। तो सच्चे वक्त तो सही डंग से काम होगा। अहिंकार समर्पित हो जाए तो सच्चे वक्त इस तरह पूजा होनी चाहिए। और ये अहिंकार का उठना, पैदा होना, मरना चलते रहता है। दिन पर में देखो गए अब ये अहिंकार शान्त है। अब यहां इंकार जाग उठा, अब यहां इंकार मर गया, अब फिर उसे पैदा हो गया, फिर उसे मर गया, फिर उसे पैदा हो गया, दिन में कितनी बार, इसी को तो जनम मरन का चक्र कहा गया, बर लोग शरीर के जनम मरन को पकड़ कर बैठे, चौरासी लाख जनम होंगे, फ आधिशमान कर बैठे हैं, अहिंकार का जनममरण खतम हो, वो मोक्षा है. एर शरीर क्या है? वो तो पंच तत्वों से बनाया है, वो तो खुवलीन हो जाता है, उसका जनममरण की बात नहीं चल रही? एक बिल्डिंग मनाई तोड़के दूसरी बिल्डिंग मनाई वही मट्रियल यूज किया इदर मट्रियल तो वही घुमते रहेगा उसका जनम मरन नहीं जो शरीर के अंदर आहिंकार है इसका जनम मरन जो अपने आपको separate व्यक्ति बानता है मेरा जनम असली बात लोग भूल गए missing link इसको कहा गया लुप्त हो गया जो ग्यान अब फिर से उसको लाना तो ये आयोजन चल रहा है आप साक्षी हैं उसके कि कैसे लुप्त ग्यान को फिर से लाया जा रहा है इसका फायदा आपको तो हो ही हो विश्यो के हर इनसान को इसका फायदा हो वरना लोग शरीर के जनम नन की मृतिय को अपना जनम मरन मानलेते है शरीर तो आपकी address है address आप कैसे हो सकते यह तो आपकी address है उसके जनम मरन में मत जाना यह जो आहिंकार दिन बार में पैदा होता है मरतिय sitten ये चक्र खतम हो जाए, ये 84 लाग है, इस से मुक्त होना है, तो मोख्ष, निर्वान, ऐसे बड़े-बड़े शब्द लोग सुनते हैं, सोचते हैं, को हमें वापस जनम नहीं मिले, तो हम मुक्त हो गए, कितना दोखा है, अज्ञान के लिए हम कार्य करेंगे, जिसमें आत्म परिक्षन शुरू करेंगे, आत्म निरिक्षन शुरू करेंगे, सेल्फ इंक्वारी शुरू करेंगे, ताकि ये अज्ञान खतम हो जाए, प्रार्थना और मार्ग दर्शन का सभी ने लाब लिया, आईए, यहीं पर समाप्त करते हैं, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थन्याबाद झाल